हेलो फ्रेंज कैसे हो आप सब अचा करता हूँगे आप सब स्वस्थ होगे और मस्थ होगे ये वीडियो की टॉपिक देखके आपको पटा चल गया होगा कि इसमें हम क्या डिसकस करने वाले हैं तो फ्रेंज अगर आपके पास कोई पूराना लैप्टॉप है जिसकी आप क्लिक करना ना भूले और फ्रेंज ये वीडियो में मेरे पास एक जो लिनोवो का एट साल पूराना लैप्टॉप है उसकी में रैम अप्रेट करने वाला हूँ और उसकी डेट बैटरी को रिप्लेस करने वाला हूँ और ये आप कैसे कर सकते हो वो सब ये वीडियो में हम हम लोग discuss करेंगे friends तो चलिए सब्सक्राइब करते हैं let's begin ओके friends तो पहले हम लोग discuss करेंगे कि RAM कैसे अपग्रेट करें तो पहले तो आपको find out करना है जो laptop का जो आपका model number है और जो भी model है जो भी brand है जिसके आप RAM अपग्रेट करना चाहते हो तो पहले तो find out करना पड़ेगा उसमें एक extra slot available है या नहीं फिर आप उसकी RAM purchase कर सकते हो और आपकी जो पूरानी RAM लगी हुई है वो क्या specification की है तो हम लोग कैसे find out करेंगे हम लोग उस laptop की back panel open करेंगे और उसकी पूरानी RAM निकालेंगे उसका जो भी model number है या तो उसकी type या उसकी clock speed लिखी होती है तो वो डेखेंगे पहले आपको वो पटा करना है फिर आपको वो ही specification की RAM purchase करनी है और बाद में वो RAM आपको मिलने के बाद आपको उसको upgrade करना है तो चलिए friends कैसे करेंगे देखते हैं ओके friends तो यह है मेरा लीनो अबरान का laptop जिसका model number है Z570 यहां लोग उसकी back panel पे चलते हैं तो अगर आप यह sticker देख वा रहे हो तो यहां पे उसके model numbers और सब लिखा रहता है कि यह laptop कौन सा model number है और क्या है तो friends हमको पहले laptop को उल्टा कर देना है उसकी back panel को upside ले आना है तो अगर आप यहां पे देखोगे तो यहां पे एक panel दिख रही है ओगे friends जिसको हमको open करना है अगर यहां पे symbols देख पा रहे हो यहां पे ओगे friends तो यहां पे symbol बने हुए है hard disk के प्रोसेसर के रैम के जो इंडिकेट करता है कि अगर आप यह panel open करोगे तो आप उसको access कर पाऊगे तो पहले friends चलो आपके लिए मैं open कर देता हूँ ओगे friends तो यहां पे हमारा back panel open हो चुका है तो अगर आप यहां पे देखो तो यह हमारा processor unit है यह hard drive unit है और यहां पे हमारा RAM लग रहा है तो friends आप यहां पे डियान से देखोगे तो यह एक RAM मेरा लगा हुआ है और यहां पे मेरे पास एक slot और एक slot available है जहां पे मैं और एक RAM लगा सकता हूँ यही आपको check करना है कि आपके पास एक slot available है या नहीं ओके friends और डूसरा अगर यह आप RAM की अगर RAM की यह serial number और detail देख पाऊ तो आपको पटा लगेगा उस पे से कि आपकी अभी जो RAM लगी हुई है वो कौनसी specification की है और आपको नई RAM जो purchase करनी है वो यही specification की आपको purchase करनी है ताकि इसके साथ compatible हो जाए एक बड़ मैं आपको वो RAM भी निकाल के दिखाऊंगा तो यहां पे डो pins रहती है वो पिन्स को आपको just push back करना है तो यह RAM 45 degree के उपर आ जाएगी फिर आपको उसको just वहां से ऐसे करके रिमूव कर लेना है तो यह RAM आपके पास हाथ में आ जाएगी तो यहां पे अगर आप camera में देख पा रहे हो मैं इसकी clear image आपको दिखाऊंगा तो यहां पे उसके models number और उसकी specification लिखी रहती है तो अगर आपको इस पे से समझ नहीं आ रहा है तो यह model number या आपका इसका serial number आप सीड़ा Google में दालोगी तो इसकी आपको specification seat मिल जाएगी जिस पे सापको पटा करना है कि यह DDR3 RAM है और उसकी clock speed कितनी है ओके फ्रेंट तो इस पे लिखा हुआ है कि इसकी clock speed 13 33 MHz है और यह DDR3 RAM है और इसकी जो branding है वो है RAM XL की तो मैंने सेम वह स्पेसिफिकेशन की सिम्ट्रोनिक्स की RAM मैंने पर्चेस की है DDR3 RAM है यह 4GB RAM है और इसकी clock speed 13 33 MHz है तो फ्रेंट चलिए इसको मैं पहले अन्बोक्स कर लेता हूँ आपके लिए तो यह सिम्ट्रोनिक्स की है और यह हमारी जो लैप्टॉप के साथ ID 4 RAM है और यह RAM जो मैंने नई पर्चेस की है यह इसकी कैपेसिटी भी 4GB है और इसकी कैपेसिटी भी 4GB है डोनो DDR3 और 13 33 MHz की RAM है इसमें आप DDR3 की ज्यादा clock speed वाली भी RAM लगा सकते हो फ्रेंट लेकिन मैं आपको recommend नहीं करूंगा क्यूंकि अगर आप अगर नई RAM जो है आपकी वो उसकी clock speed आपकी पूरानी RAM से ज्यादा है तो क्या होगा फ्रेंट्स आपकी जो कम clock speed वारी RAM है उसके उपर ही perform करेगा तो आप जो ज्यादा पे कर रहे हो ज्यादा clock speed के लिए वो आपकी यूजलेस हो जाएगी तो मैं आपको recommend करूंगा कि आपकी जो पूरानी RAM की clock है वही आप clock speed की RAM आप purchase करें तो चलो उसको हम लोग अंदर install कर देते हैं तो यह मेरी पूरानी RAM है जो मेरा पहला slot है उसमें आपको पहले देखना है कि यह जो slot बना है ओके फ्रेंट्स यह जो उसके अंदर slot है RAM का उसको आपको कौन सी साइड रखना है वह आप पहले देखके उसको 45 डिग्री के उपर रखके उसको अंदर रख दीजे फिर जस्त आपको उसको कुछ नहीं करना है नीचे पूस्ट बैक करना है ताकि यह जो स्प्रिंग है वह उसको एकड़म टाइट ली पकड़ दे अब यह मेरे पास हमारी नई RAM है उसको भी मैं सेम एस मेरा जो यह उपर का स्लोट है उसमें मैं कि उसको 45 डिग्री के उपर रखके यह अंदर फिक्स हो गया जास उसको मैं पूस्ट बैक करूंगा और वह भी उसकी देख लीजे कि आपकी परफेक्ट टाइट हो जाए ओके फ्रेंज तो यह हमारी आपके आपके अलग अलग मॉडल के हिसाब से आपकी अलग अलग इसमें पैनल की जो ऊपनिंग है रेंप की जो पूजीशन वह अलग हो सकती है अगर आपका लैप्टप Z570 है लीनो का तो सेम आपको ऐसे ही मिलेगा जैसे मेरे लैप्टॉप में आप देख रहे हो तो इस इसकी बैक पैनल बन करके हम लोग लैप्टॉप चालू करके देखेंगे कि रैम अप्डेड हुई है या नहीं तो फ्रेंस चलिए देखते है ओके फ्रेंस तो रैम को अप्डेड करने के बाद वह रैम डिटेक्ट कर रहा है के नहीं सिस्टम वह हम लोग कैसे जान तो यहां पर मैंने आप जो अब स्क्रीन पर देख रही है वह मेरे लैप्टॉप की इसका बूट सेटिंग होता है उसका जो बाईस सेटिंग होता है वह आप अभी पेज डेख रहे हो तो बेसिकली जनरल ही वह जैसे अप लैप्टॉप अन करते हो अगर आप अपके लैप आप एक बार उसको देख लीजिए और यह बायो सेटप में आने के बाद जो इन्फोर्मेशन का जो उसका मेन्यू है उसके अंदर अगर आप यहां पे देखोगे जो सिस्टम मेमरी है वो अप्ग्रेड होके 8192MB हो चुकी है यानि 8GB हो चुके है तो यहां से हमको पता चल ज किया है अगर आपको यह बायोस का जो सेटिंग आप एकसेस नहीं कर पा रहे हो तो विंडोस के अंदर से भी आप कैसे उसको देख सकते हो वो में आपको डिखाऊंगा तो विंडोस में जाके आप कैसे चेक करते हो कि आपकी रेम को आपकी सिस्टम ने डिटेक्ट किया है क नहीं किया तो चलिए वो भी देखते हैं ओके फ्रेंज तो ये हमारा विंडोज खुल चुका है तो विंडोज के अंदर आपको क्या करना है आप कहां से चेक करपा होगे कि आपकी आपने जो रेम अफग्रेट की है वो सिस्टम ने सिस्टम दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा है तो पहला तो ऑप्सन है अब ये जो टाइम वाला जो है टाइम वाला पोर्शन वो टाइम वाले पोर्शन पर राइट क्लिक करके टास्क मैनेजर में चले जाई है task manager के अंदर यह जो उपर के tabs है उसमें आप performance में चले जाए यह performance में आप यहाँ पे देखेंगे physical memory तो यहाँ पे total memory जो available है वो आपकी 8106 दिखा रहा है यानि आपने जो RAM upgrade की है 4GB वो यहाँ पे detect हो चुकी है दूसरा option है आप my computer पे चले जाएए उसको right click किजिए वहाँ से आप उसमें properties में चले जाएए तो यहाँ पे जो यह open होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो install memory RAM वो RGB दिखा रहा है डाइकली okay friends तो यह यहाँ से आपको पड़ा लग जाएगा कि आपने जो RAM update किया है वो system ने detect कर लिया है और अभी आप जो 4GB आपकी RAM थी वो RGB हो चुकी है तो यह था friends RAM कैसे upgrade करते हैं अभी move on करते हैं battery को कैसे replace करेंगे Okay friends तो हम लोग ने RAM upgrade कर लिए अब हम लोग यह laptop की battery replace करने जा रहे हैं तो वापिस आपको laptop को back side पे लाना होगा battery replace करने से पहले friends त्यान रखे आपने adapter की जो pin है आपको निकाल लेनी है बाद में ही आप battery को निकाले वरना आपकी battery नई battery damage हो सकती है तो वापिस हम लोग पीछे की side पे आ जाएंगे तो यहाँ पे यह जो आप portion देख रहे हो इतना वो battery है तो आपको battery कैसे replace करने है तो उसका lock होता है यह lock आपको open कर देना है और इसको आपको hold करके रखना है और आपको battery को ऐसे करके remove कर लेना है अगर आप यहाँ पे देखोगे तो battery की स्पेसिफिकेशन लिखी रहती है कि कितने watt का output है और कितने mh की battery है तो यह सेम स्पेसिफिकेशन की आपको battery purchase करनी है और उसको replace करनी है तो यहाँ पे जो मैंने जो परांड की बैटरी खड़ी है वो है labguard की तो चलिए उसको हम लोग unbox कर लेते हैं और उसको निकाल लेते हैं तो यह labguard की battery है friends जो amazon के उपर online मैंने मंगाई है बहुत सारी batteries की brand available है locally आप लीनो वो ब्रांड की भी battery ले सकते हो लेकिन वो क्या है friends थोड़ी costly आती है तो इस बार मैंने जो मेरी battery replacement है वो मैंने एक अलग brand की try करने की use try करने का मैंने कोसिस किया है और इसकी performance क्या रहेगी वो मैं अगर आप चाहते हो तो मैं वो भी एक video बना के आपको बटा दूंगा तो फिलाल यह जो मैंने battery मेरी जो battery थी लिनोव की वो थी मेरा 10.8 watt का उसका output था और उसका 48 watt अवर उसका power था और 4400 mh की battery थी अभी यह जो मैंने battery purchase की है वो same specification की है वो भी 10.8 watt output देती है 4000 mh की battery है और 43 watt अवर का उसका power है तो उसको हम लोग fix करके देखेंगे और windows की screen में जाके देखेंगे कि windows ने यह battery को detect किया है के नहीं यह battery install हो चुकी है वापिस यह lock को off कर देना है तो यह थी हमारी battery हम लोग कैसे replace कर सकते हैं ओके friends तो हम लोग भी windows में जाके देखेंगे कि battery को windows ने detect किया है और कितने person charges दिखा रहा है और battery का जो backup timing है क्या है वो सब मैं आपको अलग video अगर आप मुझे कॉमें सिक्षन में लिखे तो मैं एक अलग video बना कि आपकी battery की जो backup timing है रैम की जो performance है वो मैं बना के आपको दिखा दूंगा आपके फ्रेंट्स तो यहां पर मैंने windows बूट अब कर लिया है विन्डो स्टार्ट हो चुका है तो एक बर फिडिए यहां पर देख लिए बैटरी जो यहां पर दिखा रहा था जीओ पर्सन यहां पर बहुत चार्जिंग भी दिखा रहा है तो हम लोग ने यहां पर हमारी जो लैप्तॉप की रैम है वो अप्रेट कर दी है और बैटरी भी हमने रिप्लेस कर ली है नमस्ते फ्रेंज आसा करता हूं कि यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टन रही होगी बहुत यूसफुल रही होगी और यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी तो फ्रेंज यह वीडियो को लाइक किजिए और अगर आपको अपने लैप्तॉप के कोई भी पर्टिकुलर मॉडल में रैम अप्रेट करने में या तो बैटरी को रिप्लेस करने में कोई भी आपको कोई क्वेरी जा रही हो कोई प्रॉब्लेम्स आ रही हो तो आप मुझे सेर कर सकते हो कॉमेंट सेक्शन में मुझे लिख सकते हो आपकी क्वेरी को आंसर करने की मैं पूरे से पूरी कोसिस करूंगा फ्रेंज तो मिलते हम अगले वीडियो में टपते के लिए स्टे ट्यून